नमस्कार दोस्तों, आज हमारी आईपीसी की ये दूसरी वीडियो है। इसके पहले हम 29 ए तक कंप्लीट कर चुके हैं, तो आइए इसे भी हम देख लेते हैं। सेक्शन 30 के बारे में आज हम पढ़ेंगे। सेक्शन 30 मूल्यवान प्रतिभूति किसे कहेंगे? तो मूल्यवान प्रतिभूति के अंतर्गत क्या क्या आएगा? मूल्यवान मतलब कोई कीमती प्रतिभूति, मतलब दस्तावेज। कीमती दस्तावेज हम किसे कहेंगे? तो मूल्यवान प्रतिभूति शब्द उस दस्तावेज के गोता के किसे कहा जाएगा जिसके द्वारा कोई दस्तावेज, कोई दस्तावेज है या हो जाएगा, मतलब इन फ्यूचर हो सकता है, कोई ऐसा दस्तावेज है या होना तात्पर्य है, मतलब इन फ्यूचर में वो ऐसा दस्तावेज हो जाएगा। कैसा दस्तावेज हो जाएगा? जिसके द्वारा कोई विधिक अधिकार सृजित हो जाए, सृजित मतलब उत्पन्न हो जाए, विस्तृत हो जाए, उसका क्षेत्र बढ़ जाए, अंतरित हो जाए, किसी को दे दिया जाए, अंतरित कर दिया जाए, ट्रांसफर कर दिया जाए, निर्बंधित कर दिया जाए, मतलब उसमें रिस्ट्रिक्शन लगा दी जाए, निर्वापित मतलब नष्ट कर दिया जाए, छोड़ा जाए, या जिसके द्वारा कोई व्यक्ति यह अभिस्वीकार करता है, मतलब कोई विधिक अधिकार है जिसके द्वारा कोई व्यक्ति को कोई अधिकार सृजित होता है, विस्तृत होता है, अंतरित किया जाता है, निर्बंधित किया जाता है और निर्वापित किया जाता है, जिसके माध्यम से व्यक्ति यह स्वीकार करता है कि या तो वह कोई विधिक अधिकार, आ, कोई विधिक दायित्व के अधीन है, मतलब इन चीज़ों के माध्यम से कोई, जब कोई चीज़ सृजित होती है विधिक अधिकार के माध्यम से, कोई सृजित, विस्तृत, अंतरित, ट्रांसफ़र होती है, तो इनमें जब कोई चीज़ व्यक्ति स्वीकार करता है कि वह विधिक दायित्व के अधीन आता है, या तो वो विधिक दायित्व के अधीन आएगा या फिर नहीं आएगा, वह स्वीकार करता है कि यह अमुक विधिक अधिकार नहीं रखता है, तो वह मूल्यवान प्रतिभूति के अंतर्गत आता है। मतलब जिस किसी डॉक्यूमेंट में ऐसा कुछ लिखा होगा कि उसमें ये कोई अधिकार है किसी को दिया गया है, या जिसमें ये लिखा हुआ है कि ये कोई अधिकार किसी को नहीं दिया गया है, तो वह मूल्यवान प्रतिभूति के अंतर्गत आता है। तो thank you दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आप सपोर्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। Okay, bye bye.